वे कौन सी चीजे है जो मुझे वैक्सिनेशन विजिट से पहले उसके दोरान और बाद में याद रखनी चाहिए कुरुपिया अपने बच्चे की टिका करन का रिकॉर्ड अपने साथ ले जाए डॉक्टर को बताए कि उन्हें टिका करन के बाद पास्ट में कई समस्या हुई थी या आपके बच्चे को कोई अलोजी है अगर आपके बच्चे को कोई लंबी बिमारी है तो इसकी जानकारी डॉक्टर को दे डॉक्टर से पूछे कि क्या इस तीका करन के बाद आपके बचे को कुछ अरसविदा या बुखात हो सकता है वैक्सिनेशन के टाइम पे आपके डॉक्टर को बच्चों के nutrition, growth और development के बारे में पूछे टीका करन के बाद आपका डॉक्टर आपको 30 मिनट्स तक प्रतिक्षा करने के लिए कह सकता है या किसी भी immediate reaction के लिए बच्चे को observe करने के लिए है डॉक्टर्स विजिट को punishment या बच्चे को discipline करने के लिए use ना करे जहां तक हो सके डॉक्टर्स विजिट को comfortable बनाएगे लोकल रियक्षिन्स जैसे इंजेक्षिन साइट पर redness, हलका बुखार और इंजेक्षिन साइट पर दर्द हो सकता है जो आम तोर पर कम समय तक रहता है आप टीका करन के बाद भी breast feeding या complementary feeds देना जारी रख सकते है कुरूपय अपने डॉक्टर से संपक करे यदि आपके बच्चे को टीका करन के बाद तेज बुखार आपका सिशू unresponsive या lymph हो जाता है वो rare रहता है या लगातार तीन घंटे से अधीक रोता है या आपके सिशू को feeds आ रहे हो Thank you